सब्सक्राइब कीजिए ब्यूटी सिक्रेट हिंदी यूट्यूब चैनल को और साथ ही में दियेगे बैल आइकन को भी दबाएए और पाईए सेहत और खुबसूरती से रिलेटिड यूस्पूल वीडियोज हेलो फ्रेंग्स वेल्कम टू आवर यूट्यूब चैनल ब्यूटी सिक्रेटिंदी मैं आपकी दोस्त नैना गुपता कैसे आप सभी दोस्तों आज के इस एपिसोड पर मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे नुस्की के बारे में जिससे आपकी पिग्मेंटेशन यानि जाईया हमीशा के लिए गायब हो जाएगी दोस्तों फिग्मेंटेशन की समस्या लगबख सभी में देखने को मिलती है चाहिए वो लड़की हो या लड़का और अगर ये एक बार हो जाए तो ये जाने का नाम भी ने लेती क्योंकि ये बहुत जिद्धी होती है मगर दोस्तों मैं एक दम नैचुरल नुस्का है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा इस नुस्के को आप फूरा देखिए और थोड़ा पेशिंस रखते हुए ट्राइ कीजिए यह नुस्का अपना काम धीरे-धीरे करेगा और आपके पिग्मेंटेशन को जड़ से खत्म कर देगा और रंग को भी निखार देगा इस लोशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहते हूं कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल ब्यूटी सिक्रीटिंटी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही दिए ग लेंगे और उसमें एक चमच हनी यानि शहत को डालेंगे और अब एक चमच रोमिल यानि कच्चे दूद को डालेंगे और लास्ट में हम इसमें एक चमच निमू के रस को डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों यह बहुत ही सिंपल और एफेक्टिव खरेलू नुसका है यह आपके चहरे को मुलाइब और चमकदार भी बनाता है आप इसका यूज साथ दिन तक रेगुलर कीजिए इससे आपको रिजल्ट्स नजर आने लगेंगे आप इस लोशन को एक कोटन की हर्प से अपनी चहरे पर लगाए और 15 मिनट तक ऐसे ही लगा र वह यह कि रिघ्टीक और डूर करके और आपके चैरे को निखाता ही लेकिन आपके चैरे पर छाया नहीं है तब भी आप इसका यूज करते हैं तो यह आपके चैरे पर पिग्मेंटेशन या चहरे की दाग धब्बे को आने से रोकता है और चहरे को प्लीन करता है आप इसे यूज कीजिए और थोड़ा से पेशन्स रखिए उम्मीद करती हूं कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और शेर कीजिए फेस सब्सक्राइब करने वुले थैंक्स एवर वीडियो टेक्यो एड बुबाये